Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा 7th क्लास की हमें वर्कशीट बनानी है साइंस की। तो देखो भाई इसमें क्या हमारे सामने चीज़ आएगी अगर हम इस वर्कशीट को बनाएंगे तो। पेड़, पतंग अगर हम ऐसे देख रहे हैं तो उसके बाद हमें यहाँ पे देखना होगा कि और क्या चीज़ें हमें चारों तरफ दिखती हैं। तो हमें भाई हम कह देंगे हमें हमारे चारों तरफ माता पिता दिखते हैं, या हम कह देंगे कि हमें हमारे चारों तरफ गाड़ी दिखती है, या हम कह देंगे हमारे चारों तरफ हमें मेज़ दिखती है, या हमें हमारे चारों तरफ पेंसिल दिखती है, या हमें हमारे चारों तरफ रबड़ दिखती है, या स्कूल दिखता है, है ना, या पानी दिखता है, या गिलास नज़र आता है, या पेड़ जैसे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं ऐसे हम कह देंगे कि सूर्य नज़र आता है, या हम कह देंगे तारे नज़र आते हैं। तो ऐसे हमें अपने चारों तरफ की वस्तुएं दिख गई। अब हमें बताना होगा कि इनमें से कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो गतिशील हैं और कौन सी विराम में हैं। तो भाई पेड़ विराम में वस्तु है, लेकिन तारे तो गतिशील हैं। सूर्य हमेशा घूमता रहता है तो वो भी गतिशील के हिस्से में ही, आ, सॉरी विराम वाले लिख रहे हैं ना बेटा यहाँ, तो रुको भाई। तो भाई जैसे पेंसिल है वो विराम में है, पेन है विराम में है, रबड़ है विराम में है, स्कूल है गति में है, विराम में है। गतिशील वस्तु देखेंगे हम तो भाई हमें पता चलेगा कि जैसे हमारे माता पिता हैं वो हमेशा मूव करते हैं, या गाड़ी जो है वो मूव करती है, सूर्य चलता है, तारे चलते हैं। तो भाई आपको कैसे पता चला कि देखा होगा कि कुछ समय पहले वाले स्थान पर जो दिखाई नहीं देती तो गतिशील और जो सेम स्टाइल पर दिखाई दे वो विराम में है। तो thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.